ओम श्री पर्मात्माने नमा ओम नमा शिवाए दुरलब सामगरी की एक और अती दुरलब वीडियो में आप सब का स्वागत है करोना वाइरस की इस महामारी के चलते आप सबसे मेरा अनुरोध है कि कृप्य अपने घर पर रहें और जितना हो सके अपने आपको वे अपने परिवार को सुरक्षित रखें आज की जो वीडियो है यह इस बारे में है कि किसी भी व्यक्ति को अगर हासिल करना है या आप उसे प्रेम करते हैं किसी प्रकार से भी आप उसे पाना चाहते हैं अगर सच्चा प्रेम आपके दिल में किसी के लिए उमड़ रहा है तो किस प्रकार से उसे आप हासिल कर सकते हैं, किस प्रकार से उसे आप अपना बना सकते हैं याद रखे संसार में दो चीज़े होती हैं, एक हमारे मन की, अध्वा उस ईश्वर के मन की यदि हमारे मन की नहीं होती, किसी प्रकार से हम किसी को चाहते हैं और वो हमें नहीं मिल पाता तो याद रखे कि उस ईश्वर के मन की हो रही है, और जब उस ईश्वर के मन की बात होती है, तो वह कभी गलत नहीं होती किसी भी प्रकार से किसी को वशिभूत करके, या किसी तत्र क्रिया या मंत्र क्रिया की दुआरा कभी किसी को हासिल ना करें क्योंकि ऐसा करके किसी को हासिल करना बेवकूफी होती है हमारे द्वारे दिखाये गए सभी मंत्र केवल और केवल जन कल्यान के रिए है इन मंत्रों का उपयोग आप तब करें जब आप दोनों रजामंध हो और कोई तीसरा व्यक्ति जब बीच में आ जाये आप दोनों के तब इन मंत्रों का आप प्रयोग कर सकते हैं तब कोई आपती नहीं है कि तो यदि आप किसी को अपने वश में करते हैं जबर जस्ती करना चाहते हैं बल पूर्वक किसी को अपने वश में करते हैं तो आपको इसका भुकतान भी इसी जनम में भुगतना पड़ता है इतने दिनों तक वीडियो ना बनाने का कारण सिर्फ अई की था कि हम साधना में थे मेरे बहुत से साधक और साधिकाएं मुझे निरंतर संदेश भेशते रहे कि गुरुजी आप कहा है आप कहा चले गया वीडियो क्यों नहीं बनाते लेकिन उनको क्या पता कि मैं साधना में था इसलिए मैं उने कोई संदेश का जवाब नहीं दे पाया लेकिन अभी हमारी साधना सफल हो गई है वह पूर्ण हो गई है और अब आपको वीडियो का सिलसिला लगातार मिलेगा और आपके प्रशनों के उत्तर भी आपको लगातार मिलेगे बहुत से साधक मुझसे सवाल करते हैं मुझसे पूछते हैं कि गुरुजी इस विशय पर आप वीडियो क्यों नहीं बनाते कुछ तो पूछते हैं गुरुजी आप कहां चले गए थे आपके स्वास्ति कैसा है तो उनको मैं बताना चाहूंगा कि सब कुछ सही है सब कुछ कुछ कुछल मंगल है और अब से वीडियो का सिलसिला यूहीं लगातार आपको मिलता रहेगा एक सादक हैं बहुत समय से वो आकर्षन पर वीडियो चाहते है तो उनको मैं बताना चाहूंगा कि बहुत जल्द आपको वीडियो मिलेगी जो कि आकर्षन के उपर होगी अपनी आकर्षन शक्ति को इतना कैसे बढ़ाएं कि आपके दिवाने सभी होने लगें जहां भी जाएं आप जिसको भी चाहें वो ही आपका दिवाना हो जाए इस हद तक अपनी आकर्षन शक्ति को बढ़ाने के लिए क्या करें बहुत जल्दी आपको इस वीडियो मिलेगी और आप जो कमेंट करते हैं उनकी जानकारी हमें रहती है यह हमें सब की जानकारी रहती है कौन हमें कमेंट करता है और किस की क्या खुआईश है किस परकार के आप वीडियो चाहते हैं आप एक बार कमेंट करते हैं वह हमें याद रहता है दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि एक छोटा सा उपाए दे रहा हूँ और ये जो उपाए है ये आपको आपकी immune system जो आपकी रोग प्रतिरोधक शमता है उसको बढ़ाने में सबसे ज़्यादा काम आएगा जो भी साधक हैं जितने भी लोग हमें सुन रहे हैं यदि कोई भी व्यक्ति अपनी immune system को मजबूत करना चाहता है अपनी शक्ति को बढ़ाना चाहता है तो इस वक्त उसे गेहिं की जवारी जरूर खानी चाहिए गेहिं की जवारी जो है वह आपकी immune system को बहुत शक्ति देगी बहुत तागत देगी और उसको खाके आपका स्वास्त अच्छा रहेगा और अगर आपका स्वास्त अच्छा है तो सब कुछ अच्छा है पहला सुख निरोगी काया इसलिए कुछ भी हो जाए अपने स्वास्ते के साथ कभी भी खिलवार ना करें क्योंकि इस संसार में सब कुछ साथ छोड़ देगा लेकिन अगर आपका स्वास्ते अच्छा ए तो आप सब कुछ दुवारा बना सकते हैं लेकिन आपका स्वास्ते बिगड़ गया तो उसे दुवारा बनाना तोड़ा कठीन हो जाता है और हमारी बहुत जल्दी आपको वीडियो मिलेंगी ये वीडियो मैंने उन साधकों के लिए है या साधिकाओं के लिए मैंने वीडियो बनाया है जो बहुत ही बेचैन थे जो हमसे बात करना चाहते थे तो हम अब आ गए हैं और आपको बहुत जादा वीडियो मिलेंगी कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं किसी भी परकार का कोई प्रशना अगर आपके मन में उमढ रहा है तो और इस बार आपको इतने छोटे-छोटे में आपको वीडियो दूँगा जो कि हर कोई गरीब से रहके अमीर तक कोई भी इन वीडियो को कर सकता है और आप इनको क करके चमतकार देखते रह जाएंगे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके काम बनी हैं मैं रोज सुनता हूं मुझे रोज फोन आते हैं और नजाने इतने लोग हैं जो वेचारे फोन करते हैं और मैं उनका फोन नहीं उठा पाता उनकी भी मेरे पास रिकॉर्डिंग्स होती है जो मुझे फोन करते हैं उनकी रिकोर्डिंग्स तो होती हैं जो ऐसे लोग हैं जो फोन नहीं कर पाती हैं किसी कार्णवश में बात नहीं कर पाता तो वो मुझे ईमेल कर सकते हैं या वाटसप पर मुझे से बात कर सकते हैं बाकि इनी शब्दों के साथ मैं विदा लेना चाहूंगा लेकिन हमेशा की तरह में आपको आज फिर से कुछ उन लोगों से मिलाना चाहूंगा जिनका काम बना है और वो कितने खुश हैं तो आप एक बार देखिए सुनिए उनकी बात उनी की जुबानी और आपके मन में पर देखिए सुनिए और देखिए सुनिए और प्रेखिए।